हेलो बच्चों, ये वीडियो बनाई गई उन स्टूडेंट्स के लिए जो क्लास ट्वेल्थ में अपीयर हो रहे हैं प्रैक्टिकल एग्जाम के लिए 2023 सेशन में। जैसा कि सीबीएसई ने ऑफिशियली ये रिलीज़ कर दिया है, जो प्रैक्टिकल एग्जाम है वो फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी में होंगे इन नॉन कोल्ड रीजन, और कोल्ड रीजन में ये I think fourteen नवंबर से लेकर फिफ्टीन दिसंबर तक होंगे। ठीक है, तो अगर हम बात करें प्रैक्टिकल एग्जाम की तो हम सिर्फ साइंसेस प्रैक्टिकल की बात कर रहे हैं, नॉन साइंसेस की बात नहीं कर रहे हैं। ठीक है, तो आर्ट्स और कॉमर्स वाले ये वीडियो ना देखें, कोई ज़रूरत नहीं है इसके लिए, सिर्फ साइंसेस के डिस्कस कर रहे हैं हम लोग। तो सबसे पहले आते हैं केमिस्ट्री के प्रैक्टिकल पे। केमिस्ट्री की प्रैक्टिकल की बात करें तो आपका जो है वो मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन कुछ इस तरीके की रहती है कि आपका जो है वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस आता है एट मार्क्स का। वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस में जनरली आप टाइट्रेशन वगैरह करते हैं, ठीक है, जो कि मोहर सॉल्ट दे देंगे, ठीक है, टाइट्रेट करने को, या आपका आ, शायद के एम एन ओ फोर दे देते हैं, ठीक है, के एम एन ओ फोर हो गया या पोटेशियम डाइक्रोमेट हो गया, उसका वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस करना होता है, ठीक, against standard solution like oxalic acid, ये सब चीज़ें आती हैं। ठीक है, तो बस ये बताना है कि वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस आता है, उसमें आपका टाइट्रेशन वगैरह आ जाता है। ठीक है, जो कि एट मार्क्स का होता है टोटल, आपको प्रैक्टिकल लिखना भी पड़ेगा और परफॉर्म भी करना पड़ेगा, राइट। सेकंड आएगा आपका जो है वो सॉल्ट एनालिसिस। सॉल्ट एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। इसमें आपको एक सॉल्ट दे देंगे, ठीक है, एक पुड़िया सी देते हैं बना के, उस पुड़िया पे हर हर एक को अलग अलग देते हैं, ठीक है, हर बच्चे को अलग अलग देंगे, ठीक है, किसी एक आधे का सिमिलर भी होगा, तो वो अलग अलग सॉल्ट होता है और उस सॉल्ट में आपको बेसिकली वो सॉल्ट आइडेंटिफाई करना होता है और उनके कैटायन और एनायन बनाने बताने होते हैं, ठीक है। अब वो कैटायन एनायन पहले से ही पता होता है एग्जाम वाले को क्या है, फिर जब आप उन्हें आंसर बताते हैं तो मैच करते हैं और फिर उस हिसाब से आपके मार्क्स लगाते हैं। तो जो आपका सॉल्ट एनालिसिस है वो भी एट मार्क्स का आता है, लिखना भी होता है, परफॉर्म भी करना होगा। उसके बाद होता है आपका content based experiment. Content based experiment में जनरली ऑर्गेनिक एक्सपेरिमेंट आते हैं, जैसे कि टेस्ट करते हैं आप किसी फंक्शनल ग्रुप का, ठीक है, जैसे आप अल्कोहल ग्रुप या फिनोल ग्रुप टेस्ट कर रहे हो, ठीक है, तो ये सारे कंटेंट बेस्ड है। इसके अलावा आप कोई फंक्शनल ग्रुप टेस्ट कर रहे हो, इसके अलावा प्रोटीन टेस्ट कर रहे हो, अमीनो एसिड टेस्ट कर रहे हो, ठीक, तो ऑर्गेनिक के जितने भी टेस्ट है वो कंटेंट बेस्ड एक्सपेरिमेंट में आ जाते हैं। इसके अलावा क्रोमेटोग्राफी भी कंटेंट बेस्ड एक्सपेरिमेंट है, ठीक है, जितनी भी तरीके की क्रोमेटोग्राफी है, तो ये सारे कंटेंट बेस्ड एक्सपेरिमेंट में आ सकते हैं आपके। और इसके जो आपके लगते हैं वो सिक्स मार्क्स का आता है content based experiment. Project work four marks का है, आपको किसी एक टॉपिक के ऊपर जरूर प्रोजेक्ट दिया होगा और प्रोजेक्ट जो है वो फोर मार्क्स का होता है, ठीक है। इसके अलावा क्लास रिकॉर्ड एंड वाइवा, ठीक, क्लास रिकॉर्ड एंड वाइवा में जो है आपका प्रैक्टिकल नोटबुक भी आ जाती है जो आप लिखते हैं पूरा साल भर, ठीक है, वो चेक्ड होनी चाहिए। And in spite of that there should be viva include, और इन सबको मिलाकर फोर मार्क्स लगते हैं, तो eight plus eight plus six plus four plus four, right, तो eight eight sixteen plus six twenty two, twenty two plus four twenty six and plus four आपके कितने होंगे, थर्टी मार्क्स।
देखो यार, इस थर्टी मार्क्स में ना आ, मैंने देखा हुआ है कि ज़्यादातर स्टूडेंट के ट्वेंटी एट मार्क्स लग जाते हैं, ठीक है। जो बच्चा प्रैक्टिकल नहीं लेके जाता, मान लो उसने साल भर प्रैक्टिकल नहीं लिखी, तो उसके क्लास रिकॉर्ड के हिसाब से उसके मार्क्स लगा दिए जाते हैं। लाइक लेकिन टीचर नाराज़ हो जाते हैं, तो प्लीज़ यार मैं होप करता हूँ कि सब लिखते ही हैं practical exam, in fact dummy admission वाले भी लिखते हैं, ठीक है। तो प्रैक्टिकल तो लिखनी है आपको। वाइवा के बेस पे आपका वन और टू मार्क्स करते हैं, डिडक्ट होते हैं। जो बिल्कुल ही आंसर नहीं करता उसके टू मार्क्स कम आ जाएंगे, तो उसके ट्वेंटी एट लग जाते हैं। जो वाइवा बहुत अच्छा देता है उसके पूरे थर्टी प्लस थर्टी आ जाते हैं, ठीक। अच्छा, इसके बाद बात करते हैं फिजिक्स के। फिजिक्स के भी सिमिलर आपको तीन एक्सपेरिमेंट देंगे कोई ना कोई लिखने को, ठीक है, और परफॉर्म भी करने पड़ेंगे, उसकी रीडिंग, उसके रिजल्ट, उसकी कैलकुलेशन सब करनी पड़ेंगे, ठीक। तो वो वहाँ पर आपको करना पड़ता है। और बाकी इसमें मटेरियल क्या लिखना होता है, एम लिखना होगा आपको सबसे पहले, एपरेटस रिक्वायर्ड, अगर आप फिजिक्स कर रहे हैं, केमिस्ट्री कर रहे हैं, तो केमिकल कौन कौन से चाहिए आपको, केमिकल रिक्वायर्ड। प्रिंसिपल लिखना होता है, ठीक है, ऑप्शनल है, लिखो ना लिखो, वैसे प्रिंसिपल लिख दो, इंपॉर्टेंट होता है। प्रोसीजर लिखो, कैसे कैसे आपने परफॉर्म किया एक्सपेरिमेंट को। लास्ट में आप क्या कर दीजिए, रिजल्ट लिख लीजिए, result is very important, right. तो ये है। इसके अलावा एक, चलिए ये बाद में बताऊंगा मैं, एक पॉइंट आ रहा था दिमाग में। इसके बाद फिजिकल एजुकेशन, यार फिजिकल एजुकेशन में ना कुछ लिखना विखना नहीं होता फाइनल एग्जाम में, ठीक, सिर्फ आपको प्रैक्टिकल फाइल जो आपने बनाई होती है वो सबमिट करनी होती है। इसके अलावा आपसे कुछ एक्सरसाइजेस करवाते हैं, पुशअप, पुलअप्स, रनिंग तो पक्का ही करवाएंगे, ठीक है। आ, तो ये सारी चीज़ें करवाते हैं। अगर आपने कोई गेम चूज़ किया है तो गेम के भी मतलब एक्स्ट्रा मार्क्स लग जाते हैं, ठीक है। वैसे भी जो एथलीट होता है उसको तो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होती इन सब चीज़ों में, ठीक। और आपसे कुछ थ्योरेटिकल क्वेश्चन वाइवा में पूछ लेंगे, ठीक है, थ्योरी बेस्ड, जैसे ग्राउंड का साइज़ कितना होता है, किसी एक पर्टिकुलर फुटबॉल का ग्राउंड का साइज़ कितना होता है, उसके बाद हॉकी का कितना होता है, ये सब कुछ जनरल चीज़ें पूछते हैं, ठीक है, जो आपके प्रैक्टिकल्स में या आपकी थ्योरी वाली बुक में दिया होता है, तो वहाँ से आप पढ़ सकते हैं, ठीक। और एक्सरसाइज तो करनी चाहिए, तो यार वो वहाँ पे करवाएंगे, हाथ पैर दर्द करवा देंगे आपके, एक दो दिन में दर्द होते रहेंगे, जो एक्सरसाइज नहीं करता घर पे उसके तो होंगे, ठीक है, तो वो रहेगा। तो ये तीन सब्जेक्ट हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री और फिजिकल एजुकेशन। बाकी प्रैक्टिकल नहीं होते। इंग्लिश का शायद थोड़ा सा प्रोजेक्ट वर्क कुछ होता है, पर that is very minor, ठीक है, तो उसके बारे में बात नहीं करेंगे। हो सकता है यार इस बारी प्रैक्टिकल एग्जाम में फोटोग्राफी हो, ठीक है, ग्रुप्स बनाए जाए। पिछली बार हुई थी, मतलब कोविड के करके फोटोग्राफी हुई थी, ग्रुप्स में हुआ था प्रैक्टिकल। इस बारी भी चांस है कि फोटोग्राफी हो, ठीक है। वीडियोग्राफी का पता नहीं, थोड़े थोड़े र्यूमर्स आ रहे हैं कि वीडियोग्राफी भी होगी इस बारी, पर अपन श्योर नहीं कह सकते, ठीक है। तो प्रिपेयर करके जाना। और हाँ, कुछ इंपॉर्टेंट बात है, जैसे कई बार ना लास्ट में किसी का प्रैक्टिकल खो जाए, ठीक है, प्रैक्टिकल नोटबुक ही खो जाए, ठीक, तब क्या करोगे? तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वैसे एक दो मार्क्स कट जाएंगे आपके, वो तो पक्का ही श्योर कटेंगे क्योंकि रिकॉर्ड में रखना होता है प्रैक्टिकल फाइल को, अदरवाइज आपके वन और टू मार्क्स कम हो जाएंगे। आपके जो प्रैक्टिकल मार्क्स, प्रैक्टिकल जो होंगे उसमें एक्सटर्नल आएगा, यानी दूसरे स्कूल से टीचर आता है, ठीक है, जो कि सीबीएसई अपॉइंट करता है उस टीचर को। हालांकि ऐसा देखा गया कि जो एक पर्टिकुलर स्कूल में जो पिछले साल टीचर आया था वही टीचर दोबारा से आएगा, ठीक। तो टीचर एक दूसरे को जानते होते हैं, जैसे अगर जितने गवर्नमेंट स्कूल हैं वो गवर्नमेंट स्कूल के टीचर को जानते होते हैं, तो आपके जो भी मार्क्स लगेंगे, जो एक्सटर्नल लगाएगा उसमें आपका क्लास टीचर साथ में बैठा होता है। तो उस दिन बाई चांस आपका दिन बुरा हो प्रैक्टिकल के दिन और आपके साथ कुछ उल्टा सीधा हो जाए, तो वो टीचर आपके मार्क्स बता देता है कि वो बच्चा अच्छा है या मतलब अच्छा परफॉर्म करता है क्लास में, तो उस हिसाब से आपके मार्क्स लग जाएंगे अगर आपकी टीचर के साथ अच्छी बनती है तो, उन्होंने अगर आ, आपने आपका अच्छा रिजल्ट रहा है एग्ज़ाम्स में, स्कूल के एग्ज़ाम में तो ठीक। बाकी यार प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है, क्योंकि मिनिमम 28 मार्क्स लगते हैं, ठीक है, उससे भी कम मैंने नहीं सुने, 28 लगते ही हैं, ठीक है। अगर आपने सारे स्टैंडर्ड ऑपरेशन प्रोसीजर फॉलो किए हैं, एसओपी फॉलो किए हैं, जो भी प्रैक्टिकल्स होते हैं, वाइवा दिया है, अटेंड किया है, कुछ ना कुछ पेपर में लिखा है, ठीक है, पेपर में जो लिखा होता है उसको उसी टाइम चेक कर देते हैं वो लोग और उस हिसाब से ही आपके मार्क्स लगा देते हैं और वो मार्क्स तुरंत ही ट्रैक पे चढ़ जाते हैं, मतलब रिकॉर्ड पे चढ़ जाते हैं उसी दिन। तो प्रैक्टिकल जो आप शीट लिखते हो वहाँ पे जो आ, क्या बोलूँ मैं, जो शीट भरते हो जिसमें प्रैक्टिकल लिखते हैं आप, आ, कैसे आपने किया प्रोसीजर वगैरह, वो उसी टाइम चेक हो जाती हैं, ठीक है, एग्ज़ाम के जस्ट बाद, और बस वो मार्क्स के लिए शीट बना के वो ले जाते हैं अपने साथ, ठीक है। आपके वो वाले जो पेपर है वो नहीं जाते सीबीएसई के पास, सिर्फ मार्क्स जाते हैं, राइट। तो ऐसे चलता है पूरा प्रोसेस। बाकी यार कुछ भूल गया हूँ मैं तो आप मेरे को बता देना, आ, मैंने कोशिश किया मैं सारा कुछ वाइंड अप कर दूँ इसमें, इस वीडियो में। बाकी अगर कुछ डाउट हो प्रैक्टिकल के रिगार्डिंग कि और क्या हो सकता है इस प्रैक्टिकल में, कुछ मेरे से मिस हो गया हो तो बता देना। तो ठीक है, thank you so much, bye bye, thank you for watching my video. If you like it just subscribe, right, bye bye.